राधे राधे भक्तों, यूट्यूब चैनल Apkadost में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, दीपावली से जुड़ी यह दस प्रमुख ऐतिहासिक घटनाएँ सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएँगे। दोस्तों, दीपावली हिंदू धर्म का सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण त्यौहार माना जाता है। शास्त्रों व कहावतों में दीपावली मनाने के अलग अलग कारणों के बारे में बताया गया है। साधारणतः हम लोग दीपावली मनाने का कारण राम के चौदह वर्ष का वनवास समाप्त कर अयोध्या लौटने व समुद्र मंथन द्वारा लक्ष्मी जी के प्रकट को मानते हैं, लेकिन इनके अलावा शास्त्रों के अनुसार दीपावली का यह त्यौहार युगों की अन्य महत्वपूर्ण घटनाओं का भी साक्षी रहा है। तो जानेंगे इस दीपावली से जुड़ी दस प्रमुख ऐतिहासिक घटनाएँ। पहली घटना है लक्ष्मी अवतरण। कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को माँ लक्ष्मी समुद्र मंथन द्वारा धरती पर प्रकट हुई थी। दीपावली के त्यौहार को मनाने का सबसे खास कारण यही है। इस पर्व को माँ लक्ष्मी के स्वागत के रूप में मनाते हैं और हर घर को सजाया संवारा जाता है ताकि माँ का आस आगमन हो सके। दूसरी घटना है दोस्तों, भगवान विष्णु द्वारा लक्ष्मी जी को बचाना। इस घटना का उल्लेख हमारे शास्त्रों से मिलता है। कहा जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु ने वामन अवतार लेकर राजा बलि से माता लक्ष्मी को मुक्त करवाया था। तीसरी घटना है भगवान राम की विजय। रामायण के अनुसार इस दिन जब भगवान राम सीता जी और भाई लक्ष्मण के साथ चौदह वर्ष का वनवास पूर्ण कर अयोध्या वापस लौटे थे, उनके स्वागत में पूरी अयोध्या को दीप जलाकर रोशन किया गया था। चौथी घटना है नरकासुर वध। भगवान श्री कृष्ण ने नरकासुर का वध कर सोलह हजार स्त्रियों को इसी दिन मुक्त करवाया था। इसी खुशी में दीपावली का त्यौहार दो दिन तक मनाया गया और इस विजय पर्व के नाम से जाना गया। पांचवी बड़ी घटना पांडवों की वापसी। महाभारत के अनुसार जब कौरव और पांडवों के बीच होने वाले चौसर खेल में पांडव हार गए तो उन्हें बारह वर्ष का अज्ञातवास मिला दिया गया। पांचों पांडव अपना बारह साल का वनवास समाप्त कर इसी दिन वापस लौटे थे। उनके लौटने की खुशी में दीप जलाकर उसी खुशी के साथ दीपावली मनाई गई थी। छठवीं घटना है विक्रमादित्य का राज तिलक। राजा विक्रमादित्य के राज तिलक का प्रसंग भी इसी दिन से जुड़ा हुआ है। बताया जाता है कि राजा विक्रमादित्य का राज तिलक इसी दिन किया गया था, जिससे दिवाली का महत्व और खुशियों से दोगुनी हो गई थी। सातवीं बड़ी घटना है आर्य समाज। स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा आर्य समाज की स्थापना भी इसी दिन की गई थी। इस कारण भी दीपावली का त्यौहार विशेष महत्व रखता है। आठवीं घटना जैन धर्म। दीपावली का दिन जैन संप्रदाय के लोगों के लिए भी विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। जैन धर्म इस पर्व को भगवान महावीर जी के मोक्ष दिवस के रूप में मनाता है। ऐसा माना जाता है कि कार्तिक मास की अमावस्या के दिन ही भगवान महावीर को मोक्ष की प्राप्ति हुई थी। नवी बड़ी घटना है दोस्तों सिखों का धर्म। सिख धर्म में के लिए भी दीपावली बहुत महत्वपूर्ण पर्व है। इस दिन को सिख धर्म के तीसरे गुरु अमरदास जी ने लाल पत्र दिवस के रूप में मनाया था, जिसमें सभी श्रद्धालु गुरु से आशीर्वाद लेने पहुँचे थे। इसके अलावा सन पंद्रह सौ सत्तावन में अमृतसर के हरि मंदिर साहिब का शिलान्यास भी दीपावली के दिन ही किया गया था। दोस्तों, दसवीं बड़ी घटना है सन सोलह सौ उन्नीस में सिख गुरु हरगोविंद जी को ग्वालियर के किले में बावन राजाओं के साथ मुक्त किया जाना भी इस दिन की प्रमुख ऐतिहासिक घटना रही है। इसलिए इस पर्व को सिख समाज बंदी छोड़ दिवस के रूप में भी मनाता है। इन राजाओं व हरगोविंद सिंह जी को मुगल बादशाह जहांगीर ने नज़रबंद किया हुआ था। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नीचे कमेंट सेक्शन में सच्चे श्रद्धा भाव से जय महालक्ष्मी अवश्य लिखिए, जिससे आपकी सभी मनोकामनाएं देखते ही देखते पूरी हो सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, यही हमारी शुभकामनाएं हैं।